अगर दाक्तर करने लगे इंजीनियर का काम तो समझो मरीज का हो गया सब काम तमाम अब कहने लगा मरीज फकत इतना बोल के अबे जालिम कहा चला गया नट बोल्ड खोल के कहने लगा मरीज फकत इतना बोल के अबे जालिम कहा चला गया नट बोल्ड खोल के तो जिसका जो काम है वो काम अगर वो करे तो उसमें खुबसूरती पैदा हो जाती है सरदार करेंगे ना जमीदार करेंगे सुवान अल्ला कहते रहे ताकि नेकियों में एजाबा होता रहे सरदार करेंगे सब लोग हातों को उठाएए और लहराइए हातों को कहिए या रसूल अल्ला सरदार करेंगे ना जमीदार करेंगे अरे हम सब की मदद सयदे अबरार करेंगे हम सब की मदद सयदे अबरार करेंगे और महशर में ये कह दूंगा फरिष्टों से की जाओ अब जो भी करेंगे मेरे सरकार करेंगे महशर में ये कह दूँगा फरिष्टों से की जाओ अब जो भी करेंगे मेरे सरकार करेंगे अब जो भी करेंगे वक्त किलत दामानगीर है मैं बहुत जादा आपका वक्त भी नहीं ले सकता आपको एक बहत्रीन उम्दा खिताब जो इस वक्त पूरे मुलके हंदोस्तान में बड़े बड़े जलसे बड़े बड़ी कानफरेंसों की जमानत गुआ करता है जिसका खिताब हदरात उस खतीब को सुनने के लिए पूरे हंदोस्तान के बाज़ाओ सामयने कराम इंतजार करते हैं उस खतीब का नाम है खतीब आजब हंदोस्तान खतीब आलम इसलाम हज़त अल्लामा स्यद शबाहत हुसैन सहाब किबला मुरादाबादी जिनकी तकरीर आपको समात करना है उनका खिताब हो कारी तहजीब रज़ा लकनवी की नाते हो यूसुफ रजा आर्जू की नाते हो शायर हदिल अज़ीज जनाब दिलबर शाही कलकत्वी की नाते हो उससे पहले आईए थोड़ी देर का खताब खतीब एहल सुन्त आपके अलाके में अक्सर उनकी तकरीरे हुआ करती है एक बहतरीन तकरीर उम्दा तकरीर अज़रत अलामा कारी निसार रह्मस सहाब कुबला निजामी अमर्डोबा ते जिनकी आबद हुई है उनकी तकरीर होने जा रही है आप से गुजारिश करते हुए कि आप उनका इस तक्बाल की जिए नारा लगाईए नारे तक्बीर और जुर्दा लगा ये इतनी तेज नारा तो मुसल्मान रमदान शरीब के महीने में अब तारी से पहरे लगा सकता है जरा जोच लगाईए जोचे नारे तक्बीर नारे रिसालत रह्मत आलम कानफर्स अल्लामा निसार रह्मस सहाव कबिला निजामी नारे तक्बीर नारे रिसालत सब जहां गीरों जहांदार खड़े हो जाएं अरे सर जुका के सभी सरदार खड़े हो जाएं और हच्र में उसको गवाही की जरूरत ही रही जिसके हक में मेरे सरकार खड़े हो जाएं मिम्र नूर पर बैटे, बावकार, उल्मा ए एहल सुन्नत, सुरा ए इसलाम, तालिबान उल्म नविया, हाजिने मजलिस, परदान शीन खातिन इसलाम, असलाम आलेकुम रहमतुल्ही बरकातु, वालेकुम ज्सलाम प्रहमतुल्ही बरकातु, मातीनु करीमु रौफु रौफु रौहीम। अपने आँका पर दुरूद है फरिष्टो का वजीफा अस्सलातु वस्लाम। और मैं वसुननी हूँ जमीले कादरी मरने के बाद मेरा लाशा भी पढ़ेगा अस्सलातु वस्लाम। हजराते मुतरम आज हम और आप इस जशने रह्मत आलम कान्फिरंस में हाजिराय मौला की बारगामे दुआहे के लर्ब लिज्जत हम तमामे मुसल्मानों की सहाजरी को अपनी बारगामे कबूल और मकबूल फरमाएं। हम तमामे मुसल्मानों को हक बोलने हक सुनने और हक पर अमल करने की तौफी के रफीक अता फरमाएं। हजरात आज के इस महफले पाक में महिब गिरामी वकार शेहनशाह तरन्नम बुलबल बागे मदीना जनाब कारी मुहम्मद यूसफ आरजु बस्तवी की दावत पर लब्बेक कहकर आपके दर्मयान हाजिर हुआ होूँ इन्शालला रब लिज्जत आपके सामने थोड़ी द अलामा महम्मद शरीफ उल्हक सुबहानी साफ इबला तश्रीफ रखते हैं उनके इलामा मेरे बाद आपको एक उम्दा खिताब एक चमकता खिताब ओलाद रसूल ओलाद घुस आजम पीर तरीकत हजरत अलामा अलहाज अशाह सेद शबाहत हुसें साफ इबला दामत बरकात अल्कुद्सिया का समात करना है उनके इलामा शेहन शाह तरन्म जनाब कारी तहजीव नक्रवी आबरु तरन्म जनाब दिलबर शाही कलकत्वी की नातों मनकबत को भी समात करना है बड़ी खुशी की बात है कि आज हमारे दरमयान आली जनाम महम्मद नौशार्ट साहब डा अरिक्टर लिम्रा अजनसी भी मौजूद हैं मैं दूआ करता हूं कि अल्रब लिज्जत उन पर अपना खास फजल फरमाई करम फरमाई इसी तरीके से उन्हें दिन इसलाम की खिदमतों को अन्जाम देने की तोफी की रफी की रफीक मताबाए आज की इस दोरे जमाना के अ इसलाम की खिदमत को अपने तरीके से अन्जाम देने की कोशिश की और अल्ला रब लिज्जत ने इने कामयाब किया और आज का ये प्रोग्राम जो आप देख रहे हैं बड़े भाई आले जनाब मुहम्मद रहमस साहब जिन्होंने बड़ी महनतों मशक्त से अकेली इस वालिदे महतरम मुहमद वाजी साहब और मुहमद दिल्शास साहब मैं मौला की बारगा में दुआ करता हूं कि रब तबारा का वताला इन पर अपना खास फजल फरमाई करम फरमाए इन पर रहमत नूर की बारिश अता फरमाए और इने इसी तरीके से दिने इस्ताम के आमें आमें मुहमद वाजी सिये थना मुहमद वारिश श्लातु अबसक्वाज अ रहमत रहे आ रहता है फजल्ला हुझा करता है आमें आपको बताओं आल जनाम मुहमद रहमत साहब ने बड़ी महनत و मश्रक्त के साथ आज अपने गाउं में एक अज़िघन रहमत रहमतिया Conference का इंकाद किया इन्होंने ये सौचकर इंकाद किया था अपने दिल में ये तमन्ना लेकर इस बजम को सजाया था कि जब मैं अपने गाउं में रहमतِ عالم Conference का इंकाद करूंगा नभी की बजम को सजाऊंगा पैगंप्र इस्ताम के गभाउं कार की महफिल को रखोंगा तो मेरे गाउं ही नहीं बलकि कुर्बो जवार से मुसल्मान चलता हुआ नजर आएगा लेकिन वहरे मुसल्मान आद तेरी जिन्दगी पर मातम करने का दिल करता है तेरी जिन्दगी पर अफसोस करने का दिल करता है आज मुसल्मान अपनी जिन्द लड़की की नाच होती है तो मुसल्मान उस आवारा लड़की की नाच को देखने के लिए हकीकत में सफर करने पर आमादा हो जाता है उसके जिसमों की नुमाइश देखने के लिए हकीकत में मुसल्मान रात को नहीं देखता है अधेरे को नहीं देखता है दूवान को नहीं बारिश को नहीं देखता है बलकि ऐ मुसल्मानों 20 किलो मीटर ही की बाद छोड़ दो 50-50 किलो मीटर तक मुसल्मान आवारा लल्कियों का डांस देखने के लिए चला जाता है यही एद की सवाइद की प्यारी महफिल है हकीकत में यही प्यारा दिन गुसर रहा है इस एद के मौके पर इसने मुसल्मान जाकर हाल में बैटकर एए मुसल्मानों आज के इस दोरे जमाना के लोग किस तरीके से तालीमातِ मुस्तफा को बदनाम कर रहे है आज मुसल्मान ये सोचता है रमजान का महीना आ चुका है सल्मान खान की कौन सी फिल्म लग रही है उस फिल्म को हमें देखना चाहिए उस मुवी को हमें देखना चाहिए एए मजब इस्ताम से तालुक रखने बालो एए पेगंबर इस्ताम के खुलामों कान कोल कर सुलो अगर तुम्हारा वकार इसी तरीके से रहेगा तुम्हारी जिन्दगी का मियार इसी तरीके से रहेगा तो वो दिन दोर ना होगा कि तुम बर्बाद कर दिये जाओगे अगर अपने आप में आबाद होना चाहिते हो तो NBी की सहिंच्छत पर चलना शोरो करदो मुतौब इस्ताम की तालीम पर चलना शोरो करदो मेरा तावा है तुम्हारी दुन्या भी सबरेगी तुम्हारी आखरत भी सबरती भी नसरा इस سबान Allāh, سबान Allāh नारे तक्विर नारे रिसाला रह्मति आलम कांफरेंस सुभानला सुभानला यहां तक की रब कायनात का फर्मान है कि अगर मेरा महबूब दुन्या में ना जाता तो मैं अपने आप में रब होने को तस्रीम ना कराता आप पूछेंगे कैसे तो आओ एक रिवायत आपकी निगाहों के सामने रखता चलो हजरते अब्दुल्या इबन अब्बास बियान फर्माते है कि एक मरतबह हजरते मुसा लेही सलात असलाम को हेतूर पर पहुचे अल्ला की बारगा में अरीजा पेश करते है ए रब तबारा का बताला आज तुने मुझको ऐसी नेमस से नमाजा है कि पूरी दुन्या में इस नेमस से किसी इनसान को ना नमाजा रब कािनात ने इर्शाद फर्बाया ए मुसा मैंने तेरे दिल को मतवाजा पाया इसलिए मैंने तुझको नमाज दिया मगर ए मुसा सुनो सुनो फखुजमा आतेना कवकुम मिन श्शाकरिन वमताला तुहीदी वहुब मुहम्मदी सलाला अलिही वसलम ए मुसा जिस नमस से तुझको नमाजा किया है उस पर तुम मेरा शुक्र अता करो और मेरी तुहीद के साथ मुहम्मद अलिही सलातु असलाम की महबब पर रहो हजरते मुसा अलिही सलातु असलाम अल्ला की बारगा में मचल जाते हैं अल्लाँ की बारगा में अरीज़ा पेश करते हैं ए रब तबार्दा का बतला किया तेरी तोहीद के साथ मुहम्मद अलय ही सलाथ व असलीम की महब्बश जरूरी है एՒ मसल्मानों रब काइनाथ के मकाम को मलाइज़ा करो रब तबार्दा का बतला हम गुनेगारों से कितना प्यार करता है हमारे मकाम को कितना बढ़ा रहा है अल्ला रब रिज्द्ट इर्शाद फर्माता है ए मुसा अगर मुहम्मद और उसकी अम्मत को इस दुन्या में भेजना मकसद ना होता तो मैं जमीनों जमा को पैदा ना करता मैं मकीनों मका को पैदा ना करता मैं लाजों कर्द्ट को पैदा ना करता मैं जमाता को पैदा ना करता मैं नबाता को चमादात को पैदा ना करता मैं हैवानात और मखलुकात को पैदा ना करता हता कि ए मुसा अगर मुहम्मद और उसकी अम्मत को तो इस दुन्या में भेजना मकसद ना होता तो मैं तुझे भी पैदा ना करता और हदीसे कुदसी है रब तबारा का बताला का फर्माने गाली शान है अल्ला रब लिज्जत इरिशात फर्माता है लोला कलमा अजहरतो रबूबिया ए महबूब अगर तुझे दुझे दुन्या में भेजना मकसद ना होता तो मैं अपने रबूबियत का एलान ना करता जब इस हदीसे कुदसी पर आला हज़रत अजीम बरकत मुझतिते मिज्जते माजिया वहाजरा इमान इश्क औ महबत की नजर पड़ती है तो पुकार उड़ते है प्रैली की кदसर जमीन से वो जो ना थे तो कुछ ना था वो जो ना हो तो कुछ ना हो जान हे वो जहान की जान हे तो जहान سبحानला सبحानला मुझत आपको बताना चाहीता हो इस रिवायत के पता चल गया कि ए मुसल्मानों अगर काइनात का जर्रा जर्रा दिख रहा है तो ये मेरे आका पेगंबर इस्ताम का सद्का है लेकिन आज मुसल्मान की जिन्दगी पर ख़र करो आज जब हम मुसल्मान की जिन्दगी को देखते हैं मझाब इस्ताम के माणने वालों की जिन्दगी को देखते हैं तो ऐ मुसल्मानों तारीख बता रही है कि दुन्या का कोई ऐसा गुना नहीं है जो आज मुसल्मान करता हुआ नजर ना आ रहा हो दुन्या का कोई ऐसा बुरा काम नहीं है जो मजभब इस्ताम का मान देवाला करता नजर ना आ रहा हो हकीकत में मैं आपको बताना चाहीता हो जबसे मजभब इस्ताम के बाट देवालों ने मुसल्मानों नभी की शरीज़त को छोड़ा है आज पूरी दुन्या के अंदर देखा जा रहा है आज मजभब इस्ताम पर कुछ उचा ले जा रहे है नभी के खुलामों को सताने की बात की जा रही है आज कुछ लोग ये समझ लिये है कि हम मजभब इस्ताम को मिटाने के लिए अगर मुसल्मानों का कतल करना शुरू कर देगे तो मजभब इस्ताम मिट जाएगा लेकिन मैं आपको बताना चाहीता हो अभी हाल ही में नुजलेंड की सर्जमीन के उस वाके पर भी नजर डालो कि मस्जिद में जब मुसल्मानों को गुलियों से भूना गया था उन्चास लोगों को मौत के घाट उतारा गया था मगर ए मुसल्मानों एक तरफ उन्चास की जान गई थी तो उसी नुजलेंड की सर्जमीन पर तीन सो ईसाज जोड़े मजभ इस्ताम में दाखिल होकर दुन्या के लोगों को पेखान दे दिया था एए दुन्या के लोगों सुने सुनो मथाब इस्ताम ऐसा मजभ है इसको जितना तबाह होगे उतना वो उभरता हुआ नज़राएगा सुबानला दारे तक्बीर दारे रिसालत रहमतِ आलंग कानफरेंस सरकार कियामत सुबानला सुबानला लेकिन एए मुसल्मानो हाल तो आज मुसल्मानों का इतना बुरा हो चुका है एक वक्त ये था कि यही मजभ इस्ताम का माड़ बाला नभी की शरीयत पर इस तरीके से जिन्दगी बसर करता था कि गयर भी मुसल्मान को देख कर कहते थे कि ये देखो शरीयत मुस्तफा पर अमल करने बाला मुसल्मान है मैंने तारीक का मुतला किया कि इसी बुल के हिंदुस्तान के अंदर हकीकत में लोगों ने हमसे इतना प्यार किया है कि ए मुसल्मानों अगर को आग गैर लोग अगर कही रिष्टेदारी पर जाते थे अगर उनकी बेहन जबान रहती थी उनकी बेटी जबान होती थी तो मुसल्मानों को सुफुर्द करके अपनी बेट्यों को चले जाते थे अपनी बेहनों को चले जाते थे उन लोगों को खबर थी कि ये मज़ाब इस्ताम का माद्डे बाला है अपनी गर्दन को कटा सकता है मगर कभी मेरी बेटी की इज़तों को निलाम नहीं होने देगा लेकिन आज मुसल्मान की जिन्दगी देख सकते हो आज का मुसल्मान किस तरीके से अपनी आबरू का सौदा कर रहा है अपनी जिन्दगी का सौदा कर रहा है आपने देखा होगा यही मुसल्मान जम्मार कीटों से गुजरता है हकीकत में मुसल्मानों उसकी निगाहे सिर्फ क्या डोड़ती है क्या मेरी महले की फला की बेटी है की नही फला की बेटी है की नही उसकी इस्टों के साथ खेलो उसकी आपरू के साथ खेलो मजब इस्थाम के माग्यवालोunden अपने बकार को कितना गिरा दिया है ए ऐ मजब इस्थाम से तालुग रखने वाले लोगो सुरो सुरो तुम्हारी ति अरु तारीक क्यों दालते हो उसकी वज़े ये थी कि एक वक्त ये था कि ये मज़ाब इस्ताम कमाड देवाला अपनी निगाहों की हिफादत किया करता था लेकिन आज का मुसल्मान अपनी सगी खलेरी बहन पर नज़र डाल रहा है अपनी फुबूरी बहन पर नज़र डाल डाए है अपनी चचरी बहन पर नज़र डाल डाए है एए मुसल्मानों जब तुमारी जिनदगी का शेवा सिर्फ गुनाहों की त्रभ भेगा तो क्या रब काना तुम पर फज़र फर्माएगा नहीं अगर अपनी जिन्दगी के अंदर तरक किया चाहीते हो अपनी जिन्दगी को सुनेरे अंदास से जीना चाहीते हो तो तालिमास्ते मुस्तवा पर चलना शुरू कर दो मजभए इस्ताम की तालिम पर चलना शुरू कर दो मेरा तावा है तुम्हारी दुन्या भी सबरेगी तुम्हारी आखरत भी सबरती ही नज़ आएगी सुभानला, सुभानला और मैं आपके बताओ हकीकत में मुसल्मानों हमारे बुजर्गों ने किस तरीके से अपने अंधास को पेश किया है कि उनके अंधास को देखकर लोग मजहब इस्ताम में दाखिल होते हुए नजर आएंगे अग आप पूछेंगे कैसे तो आओ में आपको बताता चलो हजरते खालिद बिन वलीद रदियल्लाहो तला अनो की जिन्दगी का ए मुसल्मानों वो सुनहरा पल आपकी निगाहों के सामने रखता चलो यही हजरते खालिद बिन वलीद रदियल्लाहो तला नहो एक मरतबा एक शहर पर चड़ाई करने के लिए जाते है अपने तमाम सिपाहियों के साथ जाते है जैसे ही किले के दर्माजे पर पहुँचे हकीकत में किले के अंदर आठ ऐसे पादरी मौजूद थै ए मुसल्मानों जो लोगों का पूरे शहर के अंदर कभजा था वो जो बात शहर के लोगों से कह देते वो लोग उनकी बातों पर अमल किया करते थै वही आठ पादरी हजरते खालिद बिन वलीद की बारगा में आते है हजरते खालिद बिन वलीद की बारगा में अरीजा पेश करते है ये मज़ाब इस्ताम के सिपह सालार खालिद बिन वलीद सुरो सुरो हम आप से जंग नहीं करना चाहेते हम आपसे लाई नहीं करना चाहेते हम आपसे जिहाद नहीं करना चाहेते हम आपसे जिहाद नहीं करना चाहेते हम आपसे जिहाद नहीं करना चाहेते ह। शेर मज़ाब इस्ताम का कलमा पढ़ के, मजब इस्ताम में दाइबान्या facilities एक्का रगएगा उन पाधियों ने इतना किहा है, हद्रते खालिद भालीद रख्यटिय थी थे हैं, कि उन्हीं में से चंद शिपाई ख़ने होते होते हैं, अर्जGोजार होते हैं, ये मज़ाब इस्ताम के सिपह सालार खालिद बिन वलीद सुनो सुनो आप इनकी बातों में मत आईएगा इनकी बातों पर मत गोर कीजिएगा ये इसाई मजभब के माड़े बाले हैं ये मज़ाब इस्ताम के खुले दुश्मन हैं ये हमें निहत तापा कर हमारे सारे के सारे सिपाईयों का कतल कर सकते है हदरतِ خालिद बिन वलीद की बारगा में जब उन सिपाईयों ने इतना कहा है तो हदरतِ خालिद बिन वलीद रदियल्लाहो तरन हो अपने सिपाईयों की तरह मुखातब होकर इर्शाद फरमाते है एए मेरे प्यारे सिपाहियों सुनो सुनो अगर मैं आज इनकी बातों पर अमल ना करूंगा तो याद करो जब मैदाने महिशर काईम होगा नपसी नपसी का आलम होगा उस वक्त अगर रब काईनात मुझसे सवाल कर लेगा एए खालिद बिन वलीद जब उन शहर के लोगों ने कहा था कि अगर हमारे इस शहर को पार कर जाओगे तो हम सारे के सारे लोग मझाब इस ताम में दाखिल हो जाएंगे तो आपने उनकी बातों को क्यों नहीं माना एए मेरे प्यारे सिपाहियों उस वक्त मै रब की बारगाह में क्या जबाब दोंगा अल्ला की बारगाह में मैं शर viंडा हो जाओंगा अपने सिपाहियों से इतना कहते हैे उनके त्माम सिपाही उनकी बातों पर लबैक किहते है उन पादरियों की बातों को मान कर एं मुसल्मानों अपने तमाम सिपाहियों को लेकर हकीकत में एक मैदान में पड़ाओ डालते हैं मैदान में पड़ाओ डाल दिया गया है उनके सिपाही अपने अपने खेमे में मौजूद है नमाज इशा का वक्त होता है इशा की नमाज की अदाईगी होती है मुसलमानों तमाम सिपाही खेमे में मौजूध है हद्रते खाली बिल् quantities आलीनों नमास की अदाएगी के बाद कुरान की तिलावत करते है जैसे ही रात का अधेरा होता है जैसे ही रात का अदा हिस्सा गुजरता है हदرتِ خالد بن ولید RA اپنے خیمے से نکلتے ہیں یہ سوچ लेकर नکلते है یہ فکر लेकर नکلتے ہیں कि लाओ देखो मेरे सिपाही क्या कर रहे है क्या वो लोग नीद नहीं पहुँच चुके है कि हदرتِ خالد بن ولید RA के तमाम सिपाही अपने अपने खेमे में मौँचूEd है हद yapıyor खालिद बिन मलीद रदियल्लाहु अन्हों जब पहने खेमे में पहुंचते हैं, उनकी निगा क्या देख रही है? उन्होंने ये सोचा था, कि मेरे सिपाही तो आराम कर रहे होंगे, मेरे सिपाही तो नीद के आगोश में पहुंच गए होंगे, लेकिन जब हज़रत खालिद बिन मुलीद रदियallahu तुल्हणाँ हो, रहे थालीज मेंसल्माई हो, अपनी सिपाहियों के ज़्जबे को देखते हैं, उनके आखों में आसवों के खत्रात आ जाते हैं, मिल्समाई लात की तारी की हैं, हदरतِ خالد بن ملید رضی اللہ عنہ کے सिपाहे हकीकत में डीद के आगोश में नहीं पहुचे हैं बलकि कोई कुरान की तिलावत कर रहा है कोई अल्ला की बारगा में सजदा कर रहा है कोई फत्व कामरानी के पर्चम को लहराने की बात करता है लेकिन ए मुसल्मानों अगर आज का नौजवान होता आज का मुसल्मान होता उसको एक रात मिल जाती कि आज के रात के बाद हमें जंग करना है वला जगे हमें जाना है तो उस रात में मुसल्मान नीद के आगोश मीना जाता बलकि ए मुसल्मानों अपनी मुबाइल में देखता कि कौन सी नई मुवी आई है उसको देख लिया जाए मुसल्मान ने अपनी जिन्दगी का सौधा किस अंदाज से कर दिया है तालीमात मुस्तफा का सौधा किस अंदाज से कर दिया है पेगंबर इस्ताम की सीरत और किरदार को कितना बद्राम कर दिया है ए मुसल्मानों में आपको बताना चाहीता हो हकीकत में मजब इस्ताम के उन मुझाहिदों को देखो खालिद बिन वलीद के उन सिपाहियों को देखो कि अपने रात की तारीकी के अंदर हकीकत में अपनी नीद को पुर्बान करके कोई नाला की बारगा में सद्दा कर रहा है कोई पुरान की तिलावत कर रहा है और ए ए मुसल्मानों में आपको बताना चाहीता हो आपने ये समझ लिया है कि मजब इस्ताम तो ऐसे ही फैल गया है बलकि जब मजब इस्ताम की तालीम कर दरब गौर करोगे मजब इस्ताम की तारीक को उठाओगे तब आपको पता चलेगा कि मजब इस्ताम इस अंदास से नहीं फैला है जिस तरीके से आप समझ रहे हो बलकि मजब इस्ताम फैला है तो हमारे बुज्रगों की कुर्बानियों की बुन्याद पर पहला है हकीकत में मुसल्मानों मैं आपको बताना चाहीता हो कि ए मुसल्मानों हदरते खालिद बिन वलीद रदियल्लाहुतना लोगे तमाम सिपाही इसी तरीके से रात के तमाम औराग को गुजारते हैं हकीकत में सुबह का सबेरा होता है वजर की नमाज की अदाएगी होती है यहीं से एक पेगाम और देना चाहीता हो हमारे बुज्रगों का ये तरीका था मुजाहिदीन इस्ञाम का ये तरीका था कि अगर वो कोई नेक काम किया करते थे तो पहले अल्ला की बारगा में सद्दा किया करते थे कुरान की तलावत किया करते थे उसके बाद किसी काम को अंजाम दिया करते थे ए मुसल्मानों मुजाहिदीन इस्ञाम का ये श्यवा था हقیقت میں वो सफर में होते थो फुर भी नमास की अदायगी करते थे तल्मारों की साइ में रहते थे तो नमास की अदायगी करते थे आप पूछेंगे कैसे तो करभला के उस माके पर भी नज़र डालो अपने तमाम यजीदियों के सामरे ह года वह ख्यूंद आप ourselves कर्बला के लोगों ने देखा है पूरी दुन्या के लोगों ने देखा है कि नमास एक रसूब कर्बला के मैदान में अपने सर को सद्धे में रख रहे हैं मगर नमास को कज़ा नहीं होने दे रहे हैं अपने नाना के उम्मतियों को पेगाम देते है ये नाना जान के उम्मतियों सुनो सुनो नमास रसूल करबला के मैदान में आया है मगर नमास को कज़ा नहीं होने दे रहा है अगर तुम मुझसे प्यार करना मेरे नाना से प्यार करना तो सबसे पहले नमाज की अदाईगी करना उसके बाद मुहब्बत की खार सुवान Allá सुभान आ थरते खालिद बिन वलीद रदिय लाहो तल्हन हो के तमाम सिपाहियों नमाज की अदाईगी की है उसके बाद तमाम सिपाही किले के द्रमादे के करीब पहुंझते हैं किले का द्रमादा の हुआ हुआ है हदरतِ خालिद बिन वलीद Wish ये सोचते हैं कि لاुख किले में दाफिल हुआ जाए मगर उनकी निगाह क्या देख रही है कि किले के द्रमादे पर कोई पहरेदार मौझूद रही है कि लेके द्रबाजे पर कोई चुकीदार मौचूद नहीं है ए मुसल्मानों हदरते खालीद बिन वलीद रदियाल्लाहुत रानों जैसे ही अपने कदम को बढ़ाना चाहते हैं इतने में कुछ सिपाही हदरते खालीद बिन वलीद की बारगामे में चल जाते हैं हरीजा पेश करते हैं ए मजब इस्ताम के सिपाह सालार खालीद बिन वलीद सुनो सुनो आपके साथ धोका होने बाला है हम सब के सम्मारे जाएंगे ये देखो इसके लिए के दर्माजे पर कोई मौजूद नहीं है इससे पता चलता है कि वो लोग हमेरे साथ कोई गए कोई गलत काम करने वाले है हदरते खालीद बिन वलीद रदियल्लाहो तरह नहोड़े अपने सिपाहियों की तरह मुखातब होकर इर्शाद फरमाया ए मेरे प्यारे सिपाहियों सुनो सुनो हम मज़ाब इस्ताम के शैदाई है हमें मर्द मुझाहित कहा जाता है हम जब अपने कदम को आगे बढ़ा लेते है तो फिर अपने कदम को पीछे नहीं करते है ए मेरे प्यारे सिपाहियों मेरे पीछे पीछे चले आओ अपने, और यह सिपाहियों ए मेरे प्यारे सिपाहियों इनके तमाम कामों को मैंने देख लिए है इनके तमाम कामों को मैंने परकदी है ये लोग हमारी नियत को भटकाना चाहीते हैं, तालीमात मुस्तफा का सुधा करना चाहीते हैं, ए मेरे प्यारे सिपाहियों, आज नभी की सुन्नत पर चलने का वक्त आ चुका है, शर्चत मुतहरा का वकार बढ़ाने का वक्त आ चुका है, पेगंबर इस्ताम की सीरत तो किर को दिखाने का वक्त आ चुका है, ए मेरे प्यारे सिपाहियों, तुम मेरे पीचे पीचे चले आओ, और अपनी निगाहों को डीची कर लो, हजरते खालिद बिन वलीद रदियल्लाहों तला नहों, अपनी निगाहों को डीची करके आगे चल रहे हैं, उनके तमाम सिपाही पीचे चल रहे हैं, यही से एक नुक्ता आपको देना चाहीता हो, अगर आज का नौजवान होता, आज का मुसल्मान होता, ए मुसल्मानों अगर उसके सामने सजाकर औरते नहीं, बल्कि एक लल्की या एक औरत को खला कर दिया जाए, तो मुसल्मान उसी पर अपनी निगा में मारा जा रहा है मुसल्मान की आबरू से खेला जा रहा है मुसल्मान को बर्राम करने की कोशिश की जा रही है जानते हो मुसल्मानों जब तुम से सवाल किया जाता है कि तुम इस हिंदुस्तान में क्यों मारे जाते हो तो तुम कहते हो मेरा नाम अहमद है इस बुन्याद पर मारा जा रहा हो मेरा नाम मुहमद है इस बुन्याद पर मारा जा रहा हो अपने सर पर टोपी लगाता हो इस बुन्याद पर मारा जा रहा हो अपने चेहरे पर दारी सजाता हूँ इस बुन्याद पर मारा जा रहा हो मगर ये निसार ऐमन ने सामे इस मिम्बर नूर से और लिम्रा एजनसी के चैनल से पूरे आलमे इस्ताम के लोगों को पेखाम देना चाहिता है है आलमे इस्ताम के लोगों सुनो सुनो अगर तुम्हें आज मारा जा रहा है तो दारी की बुन्याद पर नहीं मारा जा रहा है तो अप्री की बुन्याद पर नहीं मारा जा रहा है मुहम्मद और एहमद की बुन्याद पर नहीं मारा जा रहा है बल्कि तुम मारे जा रहे हो तो अपनी कर्टूत की बुनात पर मारे जा रहे हो जिस दिन तुम अपनी कर्टूत को सीधी कर लोगे अपनी सीरत और किरदार नभी के सीरत और किरदार पर चलना शूर कर दोगे मेरा तावा है इस हिंदोस्तान ही रहे बलकि पूरे आलम में कही भी रहोगे वो तो कामरानी के पर्चम को लहराते हुए नजरा होगे सुभानला वाह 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 अज्द खालिद बिन वलीद रदिया अगे आगे चल दे हैं उनके तमाम सिपाही पीछे पीछे चल दे हैं इसी तरीके से उस किले के दर्माजे को पार कर दिया जाता है अजरते खालिद बिन वलीद रदियाला हो तलन हो जैसे ही किले को पार किये हैं वही आठ पादरी हजरते खालिद बिन वलीद की बारगाह में आते हैं अरीज़ा पेश करते हैं मज़ाब इस्ताम के सिपह सालार खालिद बिन वलीद सुनो सुनो हम आपकी पुदस्ते अग्दस पर हम कलमे तोहीत का एकरार करना चाहीते है कलमे शहादत परना चाहीते है जब आपकी सीरत और करदार का ये आलम है तो दोनों आलम के मालिकों मुख्तार पेगंबर इस्ताम की सीरत और करदार का आलम क्या होगा तो उस पार का आलम क्या होगा मैं आपको बताना चाहीता हो हकीकत में आज हमारी जिन्दगी किस तरीके से गुजर रही है आज मुसल्मान अपनी जिन्दगी का सौधा किस अंदाज से कर रहा है आओ मैं आपको बताता चलो मुसल्मानों की जिन्दगी का सौधा इस अंदाज से हो रहा है कि एक वक्त ये था कि यही मज़ाब इस्थाम का माध बिबाला जब अपनी जिन्दगी को गुजारा करता था तो ए मुसल्मानों इनकी जिन्दगी को देखकर लोग फखर किया करते थे लेकिन आज तो हमारी जिंदगी इतनी खラब हो चुकी है कि पेगंबर इसक्टाम ने जो हमें फर्मान दिया उस फर्मान पर हम अमल नहीं कर रहे है नभी की शरीयत पर हम अमल नहीं कर रहे है हकीकत में मुसल्मानों हमें क्या करना चाहिये आज हम इस बात को भी नहीं जानते है यही रमजान का प्यारा महीना गुजरा है इसी रमजान मुबारक के प्यारे महीने में आपने देखा होगा कि बहुत से लोगों ने हकीकत में सक्ती की वज़े से रोजा को तोड़ दिया लेकिन याद करो मुसल्मानों बेरोजेदारों की इतनी भ्यानक सजा है इतनी भ्यानक सजा है कि जब क्यामत का दिन होगा तब उन्हें पता चलेगा कि कितनी भ्यानक सजा दी जाती है मैं आपको बताना चाहीता हो हमारे समाच के अंदर कितनी बुराज्जा जनम ले चुकी है हमारे मख़ब के अंदर कितनी बुराज्जा जनम ले चुकी है ए मुसल्मानों एक वक्त ये था कि हमारे बहने नमाजों की पाबंदी किया करती थे हमारी घर की औरते कुरान की तिलावते किया करती थे लेकिन आज उनकी जिन्दगी पर गोर कर सकते हो कि आज उनकी जिन्दगी सिर्फ सीरियल में उल्ची हुई है फिल्मों में उल्ची हुई है टी बी और बिस्यार में उल्ची हुई है जिस दिन हमारी घर की आउरते हमारी पहने नमाजों की पाबंदी करना शुरू कर देंगे पेगंब्र इस्ताम की सीरत और किरदार पर चलना शुरू कर देंगे वादमत उस्जहरा का तरीका अपने तरीके से मैच कनाना मिले करना शुरू कर देंगे मेरा तावा है रब काइनात उस दिन उन औरतों पर अपना खास फजल परबाएगा करम परबाएगा उन पर रहमत और नूर की बारिश होती ही नजर आएगी और मैं आपके सामने आखरी बात कहना चाहता हो वो बात ये है मुसल्मानों आज हमारी जिन्दगी के अंदर कितनी बुराजजा हो रही है एक वक्त ये था मुसल्मानों हमारा नौजमान जब अपनी जिन्दगी को बसर करता था तो ये मुसल्मानों लोग देखकर कहते थे कि ये मजभब इस्ताम का शेयदाई है लेकिन आज मुसल्मानों की जिन्दगी को देख सकते हो हकीकत में मुसल्मान अपनी आबरू का सोदा की संदासे कर रहा है एए मुसल्मानों आप अखबार के जरीये से खबर ले रहे होंगे न्यू चैनलों के जरीये से आपको पता चल रहा होगा कि हकीकत में आज सबसे ज़ादा बुरा जाकिन के अंदर पाई जा रही है नौजमान बेटे और बेट्यों के अंदर हकीकत में आज बाकैदा देखा जा रहा है अख़बार के जरीए से खबर मिलती है कि फला की बेटी फला के साथ भाग गई है फला की पहन फला के साथ भाग गई है ए मुसल्मानों ये गुनाह बड़ी तेजी से क्यों आम हो रहा है उसकी वज़े ये है कि आज माबाप अपनी बच्चों की पर्वरिश ठीक अंदास से रही कर रहे है उनकी सीरत और किरदार पुर्ठीक तरीके से धान नहीं दे रहे है हकीकत में जिस दिन हमारे माबाप अपने बच्चों को नमाजों की पावंदी कराना शुरू कर देंगे पुरान की तिलावते कराना शुरू कर देंगे मेरा तावा है ये बच्चे किसी के साथ भागेंगे नगे बलकि अपने माँ माँ की मर्यादा की हिफाज़त करते हुए अपनी इस्सकों की हिफाज़त करते हुए पर्दे में रहकर हकीकत में खातुने जुन्नत की सुन्नत पर अमल करती हुए बहुत अच्छे आपको बताओं मुसल्मानों आज किस तरीके से हमारे समाच के अंदर बुराज्जा फैली हुई है ए मुसल्मानों ये बुराज्जा पहले के लोगों के भी अंदर पाई जाती थी एक रिबायत रखकर मैं अपनी गुप्तगु खत्म करूंगा हकीकत में वे रिबायत ये है अल्लामा अब्दुर्रह्मान सफूरी ने अपनी किताब निजधतुलमजालिस में लिखा है हकीकत में एक शहर के अंदर एक बहुत हसीन औ जमीर लड़की थी बड़ी ही खूबसूरत लड़की थी उसकी खूबसूरती का चर्चा पूरे शहर के अंदर था पूरे शहर के अंदर उसी की खूबसूरती का चर्चा हो रहा था जिसकी खूबसूरती को देखकर हकीकत में शहर के कई नوجमान खड़े हो जाते हैं कि उसकी इज़तों के साथ मैं खेलूंगा उसकी आपरू के साथ मैं खेलूंगा जिस तरीके से आपने इस समाच के अंदर देखा होगा हमारे गाओं के अंदर हमारे कस्वों के अंदर कोई खुबसूरत औरत हो कोई खुबसूरत लल्की हो तो उसका तो तमाम नौजमान उसके पीछे चलने लगते हैं, लड़की जब किसी काम के लिए जाती हैं, तो नौजमान उसके पीछे चलना शुरू कर देते हैं, लड़की जब भी बाहर निकलती थी, तो ऐ मुसल्मानों गंदे गंदे जुम्लों को उस लड़की को सुनाते हुए नज तो आज का नौजमान अपनी बेहनों की इस्जतों की इफाज़त नहीं कर पा रहा है। वो लड़की जब भी अपने घर के बाहर निकलती तो वो नौजमान फौरण पहुच जाता था। लड़की के लिए हकीकत में नौजमान के पास फुरसत ही फुरसत मिल जाती है। याद रखो मुसल्मानों इन आवारा लल्कियों के पीछे चल कर तुम अपनी जिंदगी का सौदा कर रहे हो। लेकिन अगर माबाप के हुक्म की तामिल कर दिये माबाप की बातों पर अमल कर दिये तो मेरा दावा है। रखो में आपको बताता चलो उस लड़की के पीछे हकीकत में उसकी जिंदगी के बरबाद करने के लिए लोग उसकी आबरू का सौदा करने के लिए वो नौजमान खड़ा हुआ है। हकीकत में मुसल्मानों वो लड़की एक दिन ठकार जाती है। उस वो अपने शोहर की बारगाह में पहुचती है। अपने शोहर से दरियात करती है। जो सबसे बड़ी जामा मस्धध था। उसकी मस्धध का वो इमाम था। अपनी बीबी से कहने लगा। तो तुम उससे कहिना कि अगर तुम उसको पाना चाहिता है तो सुन तुहला मस्जित के इमाम के पीछे 40 दिन तक पंजबक्ता नमाज की पाबंदी कर दे मैं तेरी मुहबत में गिरफ़ार हो जाओंगे हकीकत में मुसल्मानों जब सुबह का सबेरा हुआ है हकीकत में वो नौजमान ललकी अपने घर के दर्माजे के करीब पहुंसती है वो नौजमान उसको छेलने के लिए सामने आता है ललकी उस नौजमान को अपने करीब बुलाती है नौजमान से तर्याप करती है ए नौजमान क्या तू मुझसे प्यार करता है क्या तू मुझसे मुझसे मुहबत करता है हकीकत में नौजमान ने कहा ए लड़की सुन अगर तू कह देगी तो मैं अपनी दौलत को तेरे कदमों पर निचाबर कर दूँगा अगर तू कह देगी तो मैं अपने सर को कटा लूँगा हकीकत में नौजमान लड़की ने कहा है ए नौजमान मुझे तेरी दोलत से प्यार नहीं है मेरे तुझे तेरी जान से प्यार नहीं है ए नौजमान अगर तुम उससे प्यार करता है तो फला मस्जित में फला मस्जित के इमाम के पीछे पंजबकता चालिस दिन नमाज की पाबंदी कर दे मैं तेरी मुहबत में गिरफ़तार हो जाओंगे हकीकत में उस नौजमान ने सोचा कि जिस लड़की का बहुत दिनों से पीछा कर रहा हो सिर्फ चालिस दिन नमाजों की बात है मैं नमाजों को पढ़ लूँगा उसके बाद ये लड़की तो मेरी मुहबत में गिरफ़तार हो जाएगे हकीकत में मुसल्मानों वो नौजमान उसकी इज़तों के खेलने के खातिर हकीकत में अब नमाजों की पाबंदी कर रहा है हकीकत में फजर की नमाज जमाज से पढ़ रहा है जोहरो असर की नमाज जमाज से पढ़ रहा है मगरिबो एशा की नमाज जमाज से पढ़ रहा है नमाज की पाबंदी इस अंदाज से कर रहा है कि ए मुसल्मान औ अजान होने से पहले पहले मस्जिद में दाखिल हो जा रहा है अभी दस दिन का अर्सा गुजरा था अपने दिन में ये सोच पैदा करने लगा कि अब तो मैं नमाजों की पाबंदी कर रहा हूँ क्यों ना कुरान की तिलावत करो हकीकत में अब कुरान की तिलावत भी कर रहा है अभी बीस दिन का अर्सा गुसरा था अपने दिल में ये सोच पैदा करने लगा अब तो मैं नमाजों की भी पाबंदी करता हो कुरान की तिलावते भी करता हो अब क्यों ना मैं अपने माबाप की खिद्मतों को अंजाम लो जन्नत का सर्टिफिकट अपने नाम कर लो हकीकत में मुसल्मानों अब नमाजों की पाबंदी के साथ-साथ कुरान की तिलावत भी हो रही है माबाप की खिद्मते भी हो रही है हकीकत में इसी तरीके से चालिस दिन का वक्पा पूरा होता है ए मुसल्मानों वो लड़की ये सोच पैदा की हुई थी कि आज वो नौजमान आएगा मुझे अपनी मुहबत में गिरफ तार करेगा मगर ऐसा ना हुआ चालिस दिन का वकपा पूरा हो चुका है वो लड़का उस लड़की से मुलाकात नहीं कर रहा है एक तालिस दिन बीत रहे है वो लड़का उस लड़की से मुलाकात नहीं हो रहा है हकीकत में इत्वाक ऐसा होता है एक दिन उस लड़का और लड़की से मुलाकात धूरी है लड़की ने लड़के से दर्याब किया ए लड़का ये बता क्या तू अम मुझसे प्यार नहीं करता है क्या तू अम मुझसे मुहबत नहीं करता है हकीकत में लड़के ने कहा ए लड़की सुल जब मैं नमाजों की पाबंदी नहीं करता था कुरान की तिलावते नहीं करता था तो मैं तुझ से बहुत जादा प्यार करता था मैं तुझ से बहुत जादा महबत करता था मगर ए नौजमाल ललके सुल जबसे मैं नमाजों की पाबंदी करने लगा हूँ जबसे मैं कुरान की तिलावते करने लगा हूँ जबसे मैं माबाप की खिवतों को अंचाम देने लगा हूँ हम मेरे दिल में किसी और की महबत नहीं अगर दिल में किसी की महबत है तो वो नमाज की महबत है वो कुरान की महबत है वो अल्लाहु रसूल की महबत है तो ऐे मुसल्मानों अगर अपने बच्चों की सीरतों किरदार को सुदारना चाहीते हो उनकी तरभियत में हकीकत में इजावा करना चाहीते हो तो नमाजों की पावंदी कराना शुरू कर दो कुरान की तिरावते कराना शुरू कर दो मेरा दावा है कि हकीकत में हमारे बच्छों का मिस्तकिन सुधरता हुआ नज्र आएगा क्युंकि शायर ने कहा है अल्ला के हुस्दूर में सर को जुका के देख मिलता है क्या झानमाज में सजदे में जाके देख वो खुशनसीब है जिसे मन्जूर है नमाज मुमिन की पाक रूह का एक नूर है नमाज और मुनकर नकीर कबर में पूछेंगे जब सवाल देगी नमाज खुद ही नमाजी का हर जबाब हजराते मुतरम यही पर मैं अपनी गुपतुगों खत्म करता हूँ क्योंकि टाइम की भी किलत है मुला की बारगा में दूआ है कि रब तबारा का बताला हम तमामी मुसल्मानों की इस हाजरी को अपनी बारगा में कुबूल मकबूल फरमाए आली जनाब रहमत भाई पर अपना खास फजल फरमाए करम फरमाए आली जनाम नौशाद अहमद बिल गरामी पर भी अपना खास फजल फरमाए करम फरमाए इन लोगों पर रहमत और दूर की बारिश अता फरमाए इन उल्माई गराम पर अपना खास फजल फरमाए खास करके हमारे खानकाहों की हफाज़त फरमाए हमारे मदरसों की हिफाज़त फर्माए मेरे साथ मेरे असाज़ा की दौाई रखे मेरे वालदेन की दौाई रखे इन उल्मा एक्राम की दौाई रखे हुजूर्सेयद शबाहत हुसेन साफ टिबला की दौाई रखे आप अपने जल्सों की रिकॉर्डिंग के लिए हमसी रापता कायम करें लिम्रा एजेंसी अमीनाबाद लखनौ मोबाइल नमबर डबल नाइन थ्री फाई जीरो फाई फाई सेवन एट नाइन